मंगर है ती तो ओल अब दियु माइने दिश्माइनर फंग फ्लास इस आज मैं आपको गुरु नानक देव जी के बारे में एक प्रेयर पोसें सुनाना चाहिए हूँ उत्रा खंटेर उत्रुपर जिहें में एक सितार गंज नाम का एक सेहर है इस दिश्माइनर फिलो मिटर दूर के पवित्रत सर्थ है उसका नाम नानक बस्ता है यह है गुरु देव जी के तपोस्षण के नाम से भी जाना दाता है एक बार की बार में गुरु नानक देव जी इस सुखे पेट के नीचे बैट का तपस्या कर रहे हैं सुखे पीपल के पेट के नीचे जिसके कारण है सुखा पीपल का पेट भी हरा परा हो जाओ एक बार कुछ लोग आए गुरु जी के पास उन्होंने कहा गुरु जी इस इस गाओं में पानी के बहुत कमी है कृप्या कुछ वेवस्ता कराएं ऐसी बात सुनका गुरु नान सुनकर मर्दाना वह जड़ी लेकर चला गया बहुत दूर जाने के बाद मर्दाना को एक कमगा में उसने वहाँ जड़ी कमगा में दुखो कर लिखीसता चलाया गुरु देशी की आश्रम से कुछी जूर पहले वहां मर्दाना ने सोचा कि पानी आ भी रहा है नहीं उसने सब्सक्राइब कर देखिया और गुरु जीटा बचन तोड़ दिया जिसके कारें बहुत पानी वहीं पर रुप्या गुरु देखी वे उन लोगों को कहा कि मैं तुखा ये पानी लेया हूं इसको इस्तमाल अप्तुत करना कि सब्सक्राइब में प्रेयर प्सक्राइब कर अधरिक गाओं ने गये तुट आपर गाओं अधर जो जो आधर को पुछार को नहीं थे लेकिर पार दो कर दो कि पास आए और नहीं कहां कि हमें आशवात का देल दे गाये अवाद रहो तब इसके ही समीपस्ट गाओं में गए गुरु नाना तेव उनके ने अच्छे थे कि अपना शोडा को रच्टर को रबेजी के विनारेट की तरवट नाम कांटि पूर्डिमा को एक शेत्रे कुल में हुआ था पुरू नानक देव जी के दरम दिवस्तों गुरू कर अवर प्रकास परके नामसे भी जाना जाता है गुरू नानक देव जी के बिट्वाइस सितंBRI से नंबर गुरू नानक सेव जी शिभके नसम गुरू थे उनका गुरू अपज़ाख पाकिस्तां भी में स्सामिनारी के इस्ति्ध काओं में करुमडिकाओं में हूआ थे इनके पिता का नाम मेहता कालू तथा, पाता का नाम तिप्ता देवी था इनके अनुयाई इनके गुरु नानक बाबा नानक नामों से सम्मोरित करते हैं तलवंडी चलकर नानक नाम पर ननकाना पड़ गया पापिस्टान के तलबंडी गाउं में हुआ था तलबंडी गाउं में हुआ था कि दाकाना कालो और मार्टा काना करपंडा देवी था